Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे शारजाह रमजान T10 LEAGUE की, जो कि मैच होने वाला है यहाँ से Kabul Zalmi live star versus H K S Z stars के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा उसके बारे में बात कर लेंगे। Pitch Report देख लेते एक बार और लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते एक बार कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। ये सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर कर लेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट इसी यूट्यूब चैनल पर कवर की जाएंगी। इसके साथ साथ यहाँ से मिजोरम टी ट्वेंटी कवर की जाएंगे, इसके साथ साथ यहाँ से ई सी एस टी टेन के वीडियोस मिल जाएंगे। इसके साथ साथ यहाँ से कल यूएई वुमन की मैच है यहाँ से हांगकॉन्ग वुमन के साथ, उसका वीडियो भी आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगा। तो सबसे पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और यहाँ से टेलीग्राम से जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और टीम वगैरह आपको वहीं पर मिलने वाली है। तो टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी लिंक अटैच किया हुआ है। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे टेलीग्राम में जाके आप सर्च कर सकते हो FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली उसे ज्वाइन कर लेना, क्योंकि फाइनल टीम और अपडेट आपको वहीं पर मिलने वाली है। बात करें इस मैच की, तो ये मैच रात को ग्यारह बजकर तीस मिनट पर, सॉरी यहाँ से ए एम किया हुआ है लेकिन यहाँ से पी एम है, तो ग्यारह बजकर तीस मिनट को यहाँ से Sharjah cricket stadium Sharjah United Arab Emirates में खेला जाएगा। Pitch Report की बात करें तो ऐसे बैटिंग फ्रेंडली पिच है, यहाँ से शॉर्ट बाउंड्रीज है और उसका पूरा फायदा ऐसे बैट्समैन को मिल सकता है, लेकिन कभी कभी पिच स्लो होने के कारण यहाँ से कम स्कोर भी बनते हैं। एवरेज स्कोर की बात करें तो यहाँ से एक सौ दस रन के आसपास स्कोर बनता हुआ नजर आ सकता है। हो सकता है यहाँ से एक सौ पचास के प्लस भी स्कोर बन सकता है, लेकिन एवरेज स्कोर हम यहाँ से एक सौ दस मान के चल सकते हैं। चेजिंग रिकॉर्ड की बात करें तो अभी तक अठारह मैचेस खेले गए, जिसमें से चेजिंग करने वाली टीम ने यहाँ से नौ बार मैच, मैच जीती, यहाँ से बैटिंग पहले करने वाली यहाँ से नौ बार ने। तो आंकड़े यहाँ से इक्वल ही है, लेकिन यहाँ से पिछली कुछ मैचेस में पहले बैटिंग करने वाले को बहुत ज़्यादा एडवांटेज मिल रहा है। तो I think जो भी टीम टॉस जीतेगी यहाँ से बैटिंग करना पसंद कर सकती है। तो आइए चलिए सबसे पहले बात करते हैं ऐसे KZLS की। तो एक मैच खेली और यहाँ से हार के आ रही है। रफीक जमन यहाँ से ओपनिंग कर रहे हैं मोहम्मद शहजाद शहजाब के साथ, और यहाँ से दोनों ही क्लास बैट्समैन है। यहाँ से रफीक जमन लास्ट मैच में जीरो पे जरूर आउट हो गए, लेकिन एक क्लास बैट है, ये कभी भी आपको बड़ा परफॉर्मेंस दे सकता है, साथ में ओवर्स भी करवा सकते हैं। यहाँ से लास्ट मैच के अंदर ओवर्स नहीं की, लेकिन कभी भी एक दो ओवर्स करवा के यहाँ से एक आधी विकेट भी चटका सकता है। तो ये आपके लिए डिफरेंशियल पिक बन सकती है। रफीक जमन को आप डिफरेंशियल वे में जरूर ट्राई कर सकते हो। मोहम्मद शहजाब को जरूर लेके जाएंगे as a player, overall records के हिसाब से यहाँ से काफ़ी अच्छे रिकॉर्ड्स है और लास्ट मैच के अंदर भी यहाँ से तेईस रन किए हुए और ऊपर से ही खेलेगा ये बंदा, हमेशा ऊपर से खेलता है, यहाँ से ओपनिंग वगैरह ही करेगा। तो यहाँ से एज अ प्लेयर हमारे लिए Mohammad Shahzad very important pick रहने वाली है। बाकी नूरुल हक थोड़े से ओके ओके पिक रहेंगे। टी ट्वेंटी वगैरह खेले हुए जहाँ पर चार मैच के अंदर इकतीस रन है, तो इतने कोई खास परफॉर्मेंस है नहीं, तो इनको लेना थोड़ा सा रिस्की रहेगा। तो आपके लिए इनको ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना हो तो कर सकते हो, लेकिन I think शायद इस मैच के अंदर, मैच के अंदर वो नीचे नीचे डोमिनेट हो सकते हैं, प्रमोट नहीं।
तो अमजद खान एक अच्छी पिक बन सकते हैं, लेकिन बैटिंग से चौथे नंबर पर आए थे। आज I think शायद अगली मैच के अंदर ये थोड़े से ऊपर खेल सकते हैं। और ओवरऑल सात मैच के अंदर 108 रन किए हुए, जहाँ पर 18 के एवरेज से रन किए हुए, तो ये कभी भी आपको बड़ा स्कोर करता हुआ नजर आ सकता है। इवन तीस चालीस रन भी मार के दे, दे सकता है आपको, लेकिन इनको लेके जाना थोड़ा सा रिस्की रहेगा क्योंकि ज़्यादातर जनता इनको लेके नहीं आएगी। लास्ट मैच के अंदर काफ़ी नीचे नीचे नहीं खेले, लेकिन आठ रन ही बनाए हैं। तो ओवरऑल के हिसाब से आप अगर इनको पिक करना चाहो तो कर सकते हो, वैसे प्लेयर्स काफ़ी अच्छा है। मोहम्मद गुल ओके ओके पिक रहेंगे, ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना हो तो कर सकते हो, रिस्की वगैरह मैच के अंदर ट्राई करना हो तो कर सकते हो। अब्दुल लतीफ़ को जरूर ट्राई करेंगे, दो ओवर्स पूरी करवा सकता है हर एक मैच के अंदर। ओवरऑल सात मैच के अंदर पाँच विकेट निकाली और आपको आगे भी अच्छी गेंदबाजी करता हुआ नजर आ सकता है। तो अब्दुल लतीफ़ एक इंपॉर्टेंट पिक बन सकते हैं। जबीबुल्ला तो ओके ओके पिक रहेंगे, ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई कर सकते हो। वैसे दस मैच के अंदर यहाँ से करीबन उन्नीस के वजह से एक सौ तेरह रन के साथ यहाँ से पाँच विकेट भी निकाली है। लास्ट मैच के अंदर तो ओवर्स नहीं किए, ज़्यादा ओवर्स की गेंदबाजी हुई नहीं लास्ट मैच के अंदर, तो इनसे एक्सेप्टेशन ज़्यादा कुछ है नहीं, तो इनको ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना हो तो कर सकते हो। इरफानुल्लाह लास्ट मैच के अंदर एक ही ओवर्स की गेंदबाजी की, लेकिन ये बंदा हर एक मैच के अंदर दो ओवर्स पूरी करवा सकता है। राइट आर्म फास्ट गेंदबाजी यहाँ से डेथ ओवर्स वगैरह में गेंदबाजी करेगा तो यहाँ से इरफानुल्लाह वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, इनको जरूर लेके जाएंगे। बाकी नूर अयूबी को लेने का कोई मतलब बनता नहीं, ओवरऑल रिकॉर्ड्स भी नहीं और लास्ट मैच के अंदर भी बिल्कुल परफॉर्मेंस करने का इनको मौका नहीं मिला, तो इनको ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना हो तो कर सकते हो, लेकिन I think शायद अगली मैच में शायद ही खेल सकते हैं। बाकी मोहम्मद वसीम अकरम इंपॉर्टेंट रहेंगे, यहाँ से उनैद रहमान इंपॉर्टेंट भी रहेंगे, इनको मैं जरूर अपनी टीम के अंदर लेके जा सकता हूँ। ऐसा उनैद रहमान को बंदे के पास यहाँ से क्षमता है एक दो विकेट लेने की हर एक मैच के अंदर, तो यहाँ से डिफरेंशियल वे भी बनेगा, प्लस इनके ऊपर एक, एक बार मैं भरोसा कर सकता हूँ। तो ऐसे उनैद रहमान को अपनी टीम के अंदर ले लेके जाना हो तो जा सकते हो, बाकी थोड़े से रिस्की रहेंगे, लेकिन I think शायद ये परफॉर्मेंस दे सकते हैं। बेंच से अगर कोई भी खेलता है तो इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करा दूंगा, ये बंदा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। यहाँ से मोहम्मद दाऊद अगर खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट रहने वाले, करीबन पैंतालीस के एवरेज से रन किए हुए, I think शायद अगली मैच के अंदर आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं। शाकिर अफरीदी एक अच्छी चॉइस है, यहाँ से मोहम्मद बिलाल एक अच्छी चॉइस है, तो ये तीन प्लेयर अगर खेलते हैं तो इनको जरूर अपनी टीम के अंदर लेके जा सकते हो। बाकी यहाँ से <clears throat> Arsalan bullet, तो बुलेट की स्पीड से यहाँ से विकेट निकाले हुए, चार मैच के अंदर नौ विकेट निकाले हुए, राइट आर्म फास्ट गेंदबाज है, तो ये अगर खेलते हैं तो इनको भी आप डिफरेंशियल वे में जरूर ट्राई कर सकते हो। बात करते हैं ऐसे टीम एच के एस जेड की, तो दो मैच खेली, दोनों ही मैच यहाँ से जीत के आ रही है और इनकी जीत का पाया यहाँ से डाल रहे हैं यहाँ से खलीलुर रहमान, दोनों ही मैच के अंदर यहाँ से फिफ्टी प्लस का स्कोर किया हुआ है और ओवरऑल रिकॉर्ड्स के हिसाब से देखने के लिए जाए तो ठीक ठाक परफॉर्मेंस था। यहाँ से पाँच मैच के अंदर सोलह रन ही था, लेकिन पिछली दोनों ही मैच के अंदर ऐसे पचास प्लस का स्कोर किया हुआ है, तो एज अ प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक बनेंगे। इवन पाँच मैच के अंदर ऐसे तीन विकेट भी उन्होंने निकाली हुई है, तो हर एक मैच के अंदर I think शायद अगली मैच के अंदर एक, एक आधी ओवर्स भी करवा लें, लेकिन ये ओवर्स कब करवा दें ना टीम को जब ज़रूरत होगी तब यहाँ से ओवर्स करवा सकते हैं। लेकिन अभी इनके पास बहुत सारे ऑप्शन है बैटिंग बॉलिंग के, तो इनका बॉलिंग करने के तो ज़्यादा एक्सेप्टेशन रहेगा नहीं। Anas Mustafa okay okay pick रहेंगे, यहाँ से मोहम्मद सलीम ओके ओके पिक रहेंगे। इन दोनों प्लेयर के इतने कोई खास रिकॉर्ड्स है नहीं, तो इनको आपको ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना हो तो कर सकते हो। बाकी यहाँ से आदिल मियाँ की बात करूँ तो हर एक मैच के अंदर विकेट देता हुआ नजर आ सक, आ सकता है आपको। उनचालीस मैच के अंदर पैंतीस विकेट है और पिछले दोनों ही मैच के अंदर विकेट निकालता हुआ आ रहा है। हालांकि बैटिंग भी अच्छी अच्छी खेल लेता है, ऐसे करीबन सड़तीस की एवरेज है, लेकिन पिछले दोनों मैच के अंदर बैटिंग, पहली मैच के अंदर तो बैटिंग करने का मौका नहीं मिला, दूसरी मैच के अंदर सिर्फ दो रन किए। तो I think शायद बैटिंग से भी इनको टीम कभी भी प्रमोट कर सकती है। तो ये थोड़े से डिफरेंशियल वे में इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन भी करना हो तो कर सकते हो। और वैसे प्लेयर्स का भी अच्छा है, पॉइंट्स दे सकते हैं आपको। फरहान नजर लास्ट मैच के अंदर एक ओवर की गेंदबाजी के विकेट नहीं मिले, बाकी पाँच मैच के अंदर एक, एक, एक विकेट है, लेकिन इनकी बैटिंग एवरेज थोड़ी सी अच्छी है, तो इनको आप डिफरेंशियल वे में ट्राई कर सकते हो। बाकी Kaif Ramzan very important pick रहेंगे। इवन कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप की बात करो तो ऐसे कैफ रमजान इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं। बात करते हैं ऐसे अब्दुल गफ्फार की, तो पिछले दोनों मैच की बात करें तो पहले मैच के अंदर एक विकेट मिला, दूसरे मैच के अंदर एक भी विकेट नहीं मिला, लेकिन इनसे जो एक्सेप्टेशन है वो यहाँ से दो या तीन विकेट लेने वाली एक्सेप्टेशन है इनसे। इनसे ये बंदा हर एक मैच के अंदर दो या तीन विकेट निकाल सकता है, ऐसी कैपेसिटी है इनके पास, लेकिन अभी तक तो ऐसा परफॉर्मेंस आया नहीं, वरना मैं इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन भी करके जा सकता हूँ यहाँ से अब्दुल गफ्फार को। थोड़ा शॉकिंग लगा यहाँ से सैफुल्ला बंगश के बारे में सुनकर, यार पहली मैच के अंदर बैटिंग नहीं है, दूसरी मैच के अंदर सिर्फ एक ही रन के किया, क्योंकि उनको आठवें नंबर पर बैटिंग के लिए भेजा गया। बंदे की एवरेज देख सकते हो फोर्टी सेवन की एवरेज है, और ये कोई पुरानी एवरेज नहीं है, अभी रिसेंटली जो शारजा टी ट्वेंटी हुआ ना उसकी है, यहाँ से फोर्टी सेवन रन किए थे। तो एज अ प्लेयर हम मैं इनको ट्राई करने के लिए बोल सकता हूँ, लेकिन बैटिंग से उनको काफ़ी नीचे भेजा जा रहा है। बाकी चांसेस हैं इनको ऊपर प्रमोट करने के, अगर तीसरे नंबर पर खेलते हैं तो आपको चालीस पचास रन भी आराम से करके दे सकते हैं, तो मैं इनके ऊपर रिस्क ले सकता हूँ, इनके ऊपर भरोसा कर सकता हूँ। एक बार फिर से मैं अपनी टीम के अंदर उनको लेके जा सकता हूँ। बाकी शामिल रमजान ने भी पहले मैच के अंदर ओपनिंग किया, दूसरी मैच के अंदर उनको बैटिंग करने का ही मौका नहीं मिला, तो ये भी थोड़े से रिस्की टाइप के प्लेयर रहेंगे। बाकी ये हैदर अली और यहाँ से अली रजा दोनों ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, दोनों ही आपकी टीम के अंदर रहने चाहिए। बेंच से अगर कोई भी खेलता है तो इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दूंगा, तो टेलीग्राम से जुड़े जुड़ा रहेगा क्योंकि फाइनल अपडेट वगैरह वहीं पर मिलने वाली है। ये बंदा इंपॉर्टेंट रहने वाला है यहाँ से जिकरिया रमजान। तो आइए चलिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। विकेट कीपिंग सेक्शन की बात करूँ तो मैं यहाँ से मोहम्मद शहजाब को लेके जा रहा हूँ। बंगश को ट्राई कर सकते हो, प्लेयर्स काफ़ी अच्छा है, अगर ऊपर से प्रमोट हो गया ऐसे तीसरे चौथे नंबर पर तो आपको पचास साठ रन मार के भी दे सकता है, तो इनको आपको डिफरेंशियल वे में जरूर ट्राई करना है। बैटिंग सेक्शन से यहाँ से अमजद खान है, यहाँ से काशिफुर रहमान और यहाँ से ये मुस्तफ़ा को मैंने पिक, पिक किया है, जो कि अनस मुस्तफ़ा क्या नाम है उनका ना। बाकी आप मोहम्मद गुल को ले सकते हो, नज़र एक अच्छी पिक हो सकती है, और यहाँ से मोहम्मद सलीम को ले सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ से अब्दुल लतीफ़ है, यहाँ से काशिफ रमज़ान है, यहाँ से वसीम अकरम और यहाँ से आदिल मियाँ को लिया है। शामिल रमज़ान एक बार फिर से ओपनिंग करवा सकते हैं, पहले मैच के अंदर ओपनिंग की थी। बाकी रफ़ीक जमन जो है काफ़ी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करवा सकते हैं, तो ये दोनों प्लेयर्स आपके लिए differential pick even grand league वगैरह में ट्राई कर सकते हो। बॉलिंग सेक्शन से यहाँ से अब्दुल गफ्फार, यहाँ से अली रजा और यहाँ से हसन अली हमारी टीम के अंदर रहने वाले हैं। बाकी उनैद रहमान को अपनी टीम के अंदर शामिल करना बिल्कुल मत भूलिएगा, काफ़ी ज़बरदस्त बॉलर से यहाँ से दो तीन विकेट कभी भी निकालेगा, तो यहाँ से दो तीन विकेट एक साथ में निकालेगा। तो अभी के लिए कुछ इस तरह से टीम बन सकती है। कैप्टन हमारे रहेंगे यहाँ से के रमजान और यहाँ से वाइस कैप्टनशिप की बात करें के और रहमान को मैंने पिक किया हुआ है अभी के लिए। बाकी मेरी मेरी यहाँ से पूरी इच्छा है अब्दुल गफ्फार को कैप्टन या वाइस कैप्टनशिप करने की, लेकिन ये बहुत ही रिस्की हो जाएंगे स्मॉल लीग के लिए। तो अभी के लिए इस, इस टीम के साथ जाऊंगा, लेकिन याद है डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में मिलेगी। फाइनल लाइन के बाद तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी लिंक अटैच किया हुआ है, इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे टेलीग्राम में जाके आप सर्च भी कर सकते हो FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा, सिंपली उसे ज्वाइन कर लेना। यहाँ अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हो। बाकी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाले और अच्छे मैचेस की वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले। मिलते हैं हम लोग अगली वीडियो में एक नए सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी मीनिंग करते रहो। बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।